नमस्कार दोस्तों, आज हम जानेंगे MS Word के अंदर रेफरेंस टैब के अंदर Table of Contents का क्या यूज होता है, जिसके अंदर टेबल के कंटेंट्स कैसे तैयार किए जाते हैं, टेबल के अंदर इंडेक्स को कैसे तैयार किया जाता है, टेबल के अंदर Text को Add कैसे किया जाता है, टेबल को अपडेट कैसे किया जाता है। तो ये सभी दोस्तों आज हम इस वीडियो के अंदर जानेंगे। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखो दोस्तों, हम Table of Contents को किस लिए यूज करते हैं? Table of Contents को हम दोस्तों जब हमारा डॉक्यूमेंट काफी बड़ा होता है या फिर हम कोई बुक राइट करते हैं तब हमें दोस्तों Table of Contents की आवश्यकता पड़ती है। Table of Contents दोस्तों क्या होता है, एक इंडेक्स होता है बुक का, जिसके अंदर हमें उसके टॉपिक के नाम मिलेंगे, उनके चैप्टर्स के नाम मिलेंगे, उनके पेज नंबर्स मिलेंगे, जिससे हम उस इंडेक्स की सहायता से हम बिना समय गंवाए फटाफट उस टॉपिक के ऊपर पहुंच सकते हैं। स्पीड इंक्रीज करने के लिए Table of Contents का यूज किया जाता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम MS Word के रेफरेंस टैब के अंदर चलते हैं और हम आज किसको पढ़ेंगे, Table of Contents को। देखो दोस्तों, अभी मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूं। ये देखो दोस्तों, Table of Contents को हम पढ़ेंगे, जिसमें हमारे पास क्या आएगा, Table of Contents, जिसके अंदर क्या लिखा हुआ दोस्तों, add a table of contents to the document. जो हम टेबल बनाएंगे उस टेबल के कंटेंट्स को Add करेंगे, किसके द्वारा, Table of Contents के द्वारा। Once you have added a table of contents, कि एक बार आप टेबल के कंटेंट्स को Add करने से पहले click the add text button to add entries to the tables. ये क्या कह रहा है कि टेबल के कंटेंट्स को Add करने से पहले आप एक बार ऐड टेक्स्ट बटन के अंदर जाकर के कुछ टेबल की कुछ एंट्रीज वहां पे आप करो। तो दोस्तों इसके लिए हम क्या करते हैं, हम सबसे पहले कुछ एंट्रीज हमारे पास की हुई हैं, हम एक बार उन्हीं एंट्रीज को ले लेते हैं, क्योंकि एंट्रीज यहाँ पे करेंगे तो काफी लंबा हो जाएगा वीडियो, इसलिए हमारे पास कुछ एंट्रीज यहाँ की हुई है। इसको हम जैसे देखो दोस्तों हमारे पास क्या हुआ है, नेटवर्क टोपोलॉजी है, जिसके बारे में यहाँ पे पूरा नेटवर्क टोपोलॉजी के बारे में यहाँ पे हमने लिखे हुए हैं। तो टोटल हमारे पास कितने पेजेस है दोस्तों, देखो दोस्तों टोटल हमारे पास इलेवन पेज है, इलेवन पेज का डाटा हमारे पास पूरा। तो देखो दोस्तों अब हम इसको क्या करते हैं, इस टेबल के अंदर कुछ हेडिंग्स बनाते हैं दोस्तों। देखो दोस्तों, जैसे देखो दोस्तों नेटवर्क टोपोलॉजी है, इसको मैं सेलेक्ट करता हूं और इसको मैं हेडिंग वन बना देता हूं दोस्तों। इसको देखो दोस्तों मैंने बोल्ड इटालिक अंडरलाइन कर दिया, इसकी साइज देखो मैंने जैसे ट्वेंटी टू कर दी। फिर जैसे टाइप ऑफ नेटवर्क टोपोलॉजी है, इसको भी मैंने क्या बना दिया, हेडिंग वन ही बना दिया। इसको भी मैंने बोल्ड इटालिक अंडरलाइन कर दिया, इसकी हेडिंग भी मैंने थोड़ी इंक्रीज कर दी। फिर देखो दोस्तों हमारे पास क्या आता है, इसकी सब हेडिंग्स आती हैं, तो इस बेस्ट टोपोलॉजी है, इसको मैं क्या कर देता हूँ, हेडिंग टू दे देता हूँ दोस्तों। हेडिंग टू दे के इसको भी क्या कर दिया मैंने, बोल्ड इटालिक अंडरलाइन कर दिया, थोड़ी इसकी साइज इंक्रीज कर देता हूं मैं। अब देखो दोस्तों ये जो जितनी भी हमारी टोपोलॉजीज हैं इनको मैं हेडिंग टू कर देता हूं, और इन टोपोलॉजी की भी जो सब टोपोलॉजियां हैं उनको मैं क्या कर देता हूं, हेडिंग थ्री कर देता हूं। तो देखो दोस्तों इसके ऊपर जो भी हमने फॉर्मेटिंग अभी लागू की है उसको मैं क्या करता हूं, फॉर्मेट पेंटर से कॉपी कर देता हूं। अगर दोस्तों आपको फॉर्मेट पेंटर का यूज नहीं आता हो तो दोस्तों आप हमारे होम टैब का जो वीडियो था उसको आप पूरा देखना दोस्तों, वहां पे फॉर्मेट टैब को पूरा समझाया गया दोस्तों। ठीक है दोस्तों, चलो हम इसको कॉपी कर लिया इसके फॉर्मेट को अभी हमने। फिर हम आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है, सेकंड टोपोलॉजी के अंदर जाते हैं हम। ये देखो दोस्तों इसको मैंने सेलेक्ट किया और छोड़ते ये देखो ऑटोमेटिक लागू हो गया यहाँ पे वही फॉर्मेट। फिर मैंने इसका फॉर्मेट कॉपी कर लिया और थर्ड पे जाएंगे वहां पे हम, और थर्ड को भी हमने दोस्तों सेलेक्ट किया और ये फॉर्मेट लागू हो गया इस पे। देखो दोस्तों अब हमें बार बार वहां से ऊपर से हेडिंग्स की चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ रही है। ये देखो दोस्तों इस पे भी जो भी फॉर्मेट था वो इस पे भी आ गया, इसको भी हमने कॉपी कर लिया क्योंकि फॉर्मेट एक बार में एक पर लागू होता है दोस्तों। फिर हमने इसको सिलेक्ट किया, इस पे लागू हो गया। फिर दोस्तों हम आगे गए और लास्ट हमारी जो हाइब्रिड टोपोलॉजी है उसके ऊपर भी हमने लागू कर दिया दोस्तों। हमारी हेडिंग टू हो चुकी। अब हमें और हेडिंग्स देनी है दोस्तों। तो जैसे देखो दोस्तों हम यहाँ आते हैं और यहाँ जो बस टोपोलॉजी जो सब हेडिंग्स है वो देखो दोस्तों, जैसे ये है, इसको हमने सी एस एम ए को क्या कर दिया, हमने हेडिंग क्या कर दे थ्री कर देते हैं दोस्तों। फिर और आगे बढ़ते हैं, जैसे ये है, इनको भी हमने क्या कर दिया, हेडिंग थ्री कर दिया दोस्तों। फिर ये और हैं, इनको भी हमने क्या कर दिया, हेडिंग थ्री। इस तरीके से हम क्या करते हैं, इन सभी को हेडिंग्स थ्री कर देते हैं दोस्तों। देखो दोस्तों अब हम रेफरेंस टैब के अंदर किसको यूज करेंगे, Table of Contents को यूज करेंगे। मतलब यहाँ पे हमें एक इंडेक्स तैयार करना, पूरे इस नेटवर्क टोपोलॉजी का एक इंडेक्स तैयार करना। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, इसको थोड़ा नीचे ले आते हैं। फिर देखो दोस्तों हम क्या करते हैं, Table of Contents पे जाते हैं। देखो हमें टेबल के कंटेंट्स के कुछ यहाँ पे बाय डिफॉल्ट डिजाइनें बनी हुई है वो दिखा रहा है हमें यहाँ पे। जो भी डिजाइन आपको पसंद आ रही है वो डिजाइन यहाँ से आप ले सकते हो। जैसे देखो दोस्तों मैंने क्या किया, मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया यहाँ से। ये देखो दोस्तों सिलेक्ट कर लिया, मैं जूम इन कर देता हूँ। ये देखो दोस्तों Table of Contents हमारे सामने आ चुका है, जिसमें देखो दोस्तों नेटवर्क टोपोलॉजी लिखा हुआ है, उसके आगे पेज नंबर लिखे हुए हैं। फिर उसके नीचे दूसरी हेडिंग है टाइप ऑफ नेटवर्क, उसके पेज नंबर है। फिर उसकी सब हेडिंग है बस टोपोलॉजी, फिर बस टोपोलॉजी की सब हेडिंग्स क्या है, ये है जिनके सभी के सामने उनके पेज नंबर लिखे हुए हैं। जिसे दोस्तों हम जिस जैसे चाहे जिस टोपोलॉजी पे चाहे हम डायरेक्टली वहां जा सकते हैं। जैसे मेरे को कहाँ जाना है, स्टार टोपोलॉजी पे जाना है, मेरे को पता है कि पेज नंबर फाइव पे है वो, तो यहाँ से आप जा सकते हो दोस्तों। मैं दिखाऊं बताऊं आपको कैसे जाओगे दोस्तों, लेकिन थोड़ा सा पेज नंबर में गड़बड़ चल रही है दोस्तों, क्योंकि देखो पहले हमारे पास पेज नंबर एक से डॉक्यूमेंट बना हुआ था, लेकिन पेज नंबर एक पे हमने क्या किया, अब अब हमने वहां पे कंटेंट लागू कर दिए, इसलिए पेज नंबर दो पे डाटा चला गया। इसलिए देखो दोस्तों हम इस डाटा को थोड़ा सा ऊपर ले आते हैं और देखो दोस्तों अब ये देखो दोस्तों यहाँ थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है। तो इन पेज नंबर्स को सही करने के लिए या इनको अपडेट करने के लिए हमें कहाँ जाना पड़ेगा, या तो हमें दोस्तों कहाँ जाना पड़ेगा, अपडेट टेबल कमांड पे जाना पड़ेगा, या फिर आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे कंटेंट जो लिखा हुआ ना, कंटेंट्स के ऊपर क्लिक करना माउस से, माउस का लेफ्ट बटन है उसको यहाँ पे प्रेस करना। ये देखो दोस्तों अपडेट टेबल आ चुका, इस पे क्लिक करो। यहाँ अपने पास क्या लिखा हुआ है, देखो मैं जूम कर लेता हूं दोस्तों। ये देखो दोस्तों क्या लिखा, अपडेट पेज नंबर ओनली, कि पेज नंबर को अपडेट करना आपको या फिर अपडेट एंटायर टेबल या पूरी टेबल को अपडेट करना है। तो दोस्तों हमें क्या करना है, पेज नंबर को अपडेट नहीं, हमें पूरी टेबल को अपडेट करना है। ये देखो दोस्तों यहाँ से हमने ओके किया, जूम इन किया, ये देखो दोस्तों पेज नंबर टू आ गए, टू से चालू हो गया, क्योंकि फर्स्ट नंबर पे तो हमारा पूरा कंटेंट ही है, तो पेज नंबर सेकंड से स्टार्ट हो रहा है। तो देखो दोस्तों पूरा सही हो गया। अब आप चाहते हो कि मुझे जैसे स्टार टोपोलॉजी पे जाना है, तो जैसे मैं यहाँ पे आता हूँ और देखो दोस्तों क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, कंट्रोल प्लस क्लिक से आप क्या कर सकते हो, डायरेक्ट उस पेज के ऊपर जा सकते हो। मतलब ये क्या कर रहा है, ये इनका दोस्तों इसने क्या बना दिया, Hyper Link बना दिया इनको। जैसे इनके ऊपर, जैसे हम मेरे को जाना क्या, स्टार टोपोलॉजी पे जाना, कंट्रोल की को प्रेस करता हूँ और माउस से क्लिक करता हूँ। ये देखो दोस्तों स्टार टोपोलॉजी डायरेक्ट पहुंच गए हम। फिर आप चाहते हो नहीं मेरे को तो क्या जाना है, मेरे को तो जैसे हाइब्रिड पे जाना है, तो यहाँ पे से देखो आप दोस्तों हमारे पास क्या है, हाइब्रिड है। हाइब्रिड पे हम गए इंडेक्स के अंदर और कंट्रोल की को प्रेस किया और माउस से ओके किया। ये देखो दोस्तों, ये देखो दोस्तों डायरेक्ट हम वहां पहुंच गए। तो इस तरीके से हम पहुंच सकते हैं। इनको Hyper Link बना दिया, टेबल के जितने भी कंटेंट है उसको इसने क्या किया, Hyper Link तैयार कर दिया उनके, जिससे हम डायरेक्टली वहां पहुंच सकते हैं। तो Hyper Link के बारे में अगर दोस्तों आपको नहीं पता है कि Hyper Link क्या होते हैं, कैसे यूज किए जाते हैं, तो दोस्तों हमारा इससे पहले हमारे पास एक वीडियो है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। उस लिंक पे जाकर के आप उस Hyper Link के बारे में पूरा वहां से आप उसको समझ सकते हो दोस्तों कि Hyper Link क्या होता है, कैसे यूज किया जाता है, वो हमारा उस वीडियो के अंदर पूरा लिखा हुआ है दोस्तों। अब देखो दोस्तों आगे बढ़ते हैं हमारे पास, तो इसके अंदर क्या लिखा हुआ है, अलग अलग डिजाइनें बनी हुई है देखो दोस्तों। फिर उसके नीचे देखो दोस्तों आपके पास क्या लिखा हुआ है, इंसर्ट Table Of Contents. ये इंसर्ट टेबल के कंटेंट्स को आप कैसे चेंज करते हो, देखो दोस्तों मैं यहाँ पे देखो दोस्तों यहाँ पे हमारे पास एक बॉक्स आया है जिसके अंदर क्या लिखा हुआ है, Table Of Contents, जिसके अंदर हेडिंग वन है, हेडिंग टू है और हेडिंग थ्री है। दोस्तों हमने कितनी हेडिंग ली थी, दोस्तों हमने तीन हेडिंग्स ली थी। तो जैसे यहाँ पे तीनों दिखा रहा है, हेडिंग वन, हेडिंग टू, हेडिंग थ्री। कि हेडिंग वन है वो पेज नंबर वन पे है, हेडिंग टू है वो पेज नंबर थ्री पे है, हेडिंग थ्री है वो पेज नंबर फाइव पे है। उनके पेज नंबर दिखा रहा है, इधर उनकी हेडिंग्स दिखा रहा है, इनका प्रीव्यू दिखा रहा है पेज का यहाँ पे, और इधर वेब प्रीव्यू मतलब उनके Hyper Link दिखा रहा है यहाँ पे। ये दोस्तों Hyper Link होते हैं। फिर देखो दोस्तों उसके नीचे देखो थोड़ा सा आप चलते हैं तो क्या लिखा हुआ है, शो पेज नंबर्स। जैसे आप क्या कर रहा है कि आपको अगर इनके सामने हेडिंग्स के सामने अगर आपको पेज नंबर शो करवाने हैं तो यहाँ पे आप क्लिक करो। अगर आपको पेज नंबर शो नहीं करवाने, राइट क्लिक को यहाँ से हटा दो दोस्तों। से देखो दोस्तों यहाँ पे देखो दोस्तों हमारे पास पेज नंबर लिखे हुए सभी। इन पेज नंबर को हटाने के लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इसको क्लिक करता हूँ, शो साइन को मैंने क्या किया, हटा दिया। अब यहाँ से मैं क्या करता हूँ दोस्तों, ओके पे क्लिक करता हूँ, इसको क्या कर देते हैं दोस्तों, यस कर देते हैं। ये देखो दोस्तों सभी पेज नंबर हट चुके हैं यहाँ से। तो ये पेज नंबर का था। फिर वापस हम जाते हैं Table Of Contents के अंदर, इंसर्ट टेबल कंटेंट्स, और यहाँ पे देखो दोस्तों, देखो दोस्तों जूम कर देता हूँ थोड़ा, राइट अलाइन पेज नंबर, कि पेज नंबर का जो अलाइन है ना वो राइट साइड के अंदर यहाँ पे आ रहा है। आप चाहते हो कि नहीं मुझे यहाँ नहीं लाना है, मुझे इनके जस्ट पास में लाना है, तो देखो दोस्तों बीच के जो डैश लाइनें थी वो क्या हुई, हट चुकी। ओके कर देता हूँ, यस। ये देखो दोस्तों पेज नंबर है वो डायरेक्ट इनके पास आ गए सभी के पास। फिर दोस्तों देखो आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है, टैब लीडर, मतलब उस जो टैब है बीच का जो स्पेस है उसको कैसे इंडिकेट करेगा, डॉट के द्वारा करोगे या फिर डैश के द्वारा करोगे या लाइन के द्वारा। जैसे मेरे को डैश के द्वारा करना है तो डैश पे क्लिक किया, ओके और यस। ये देखो दोस्तों डैश आ चुके बीच में। फिर आप कहोगे नहीं मेरे को तो डैश से नहीं करना है, तो आप क्या करोगे, वापस यहाँ पे जाओगे, इंसर्ट टेबल पे जाओगे और क्या करोगे, यहाँ से लाइन चूज कर लो दोस्तों। ये देखो दोस्तों यस, ये देखो दोस्तों लाइनें आ चुकी है अब हमारे पास। फिर देखो दोस्तों और आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या है, देखो जूम कर लेते हैं इसको, फॉर्मेट मतलब उसकी जो डिजाइन है ना ये कैसे दिखाई देगा वो फॉर्मेट्स यहाँ पे देखो। सबसे नॉर्मल हमारा कौन सा रहता है, फ्रॉम टेम्पलेट रहता है। इसको देखो दोस्तों क्लासिक करते क्लासिक करते यहाँ से देखो दोस्तों डिजाइन चेंज होगी। ये देखो दोस्तों चेंज हो गई। फिर आप जाओ डेंसिटी पे, ये देखो, फिर आप जाओ फैंसी के ऊपर, ये देखो दोस्तों, फिर आप जाओ मॉडर्न पे, तो देखो जो भी आपको चाहिए उसको यहाँ से आप क्या करो, क्लिक करके यहाँ से आप क्या कर दो, उसको ओके कर दो, यस।
ये देखो दोस्तों, इस तरीके से हमारा क्या होगा, कंटेंट्स आएगा हमारा पूरा। फिर आप चाहते हो नहीं मुझे और थोड़ा चेंज करना है, तो आप जो भी यहाँ से चाहते हो उसको आप यहाँ से सिलेक्ट करके कर देना। अब जैसे मैंने क्या कर दिया, फॉर्मल को कर दिया नॉर्मली, ये देखो दोस्तों फॉर्मल को कर दिया यहाँ से। अब उसके बाद में आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या था उसके अंदर शो लेवल्स, कि हमारे पास लेवल कितने हैं दोस्तों, हमने तीन ही लेवल लिए थे, हेडिंग वन, हेडिंग टू और हेडिंग थ्री, तो वो तीनों लेवल यहाँ पे हमें शो करवा रहा है। तो हम क्या चाहते हैं, हमारे पास लेवल थ्री थे इनके अंदर, हम क्या चाहते हैं लेवल टू ही चाहिए हमें। तो देखो दोस्तों लेवल टू पे हम करते हैं और क्लिक ओके करते हैं। देखो दोस्तों यहाँ पे यस करेंगे, ये देखो दोस्तों लेवल टू ही बचे हमारे पास, लेवल वन तो ये था और लेवल टू ये था। अब लेवल थ्री थे वो यहाँ से क्या हो चुके हैं हमारे पास, गायब हो चुके हैं दोस्तों। तो यहाँ से ये बताता आपको कि आप जितने भी लेवल आपको चाहिए, जैसे वापस हम जाते हैं इस पे और यहाँ से हमने लेवल क्या कर दिया, हमने लेवल वन कर दिया। अब देखो दोस्तों अब ये क्या करेगा, इसमें केवल लेवल वन ही बचेगा कंटेंट्स के अंदर, बाकी सभी लेवल क्या हो जाएंगे, हट जाएंगे। तो ये यहाँ से लेवल्स की संख्या बता रहा है कि आपको जितने लेवल चाहिए वो आप यहाँ से रख सकते हो। तो हमने क्या किया, वापस हम कितने कर देते हैं, हमारे तीनों लेवल को यहाँ से ओके कर देते हैं और यस कर देते हैं। तो ये था दोस्तों हमारा क्या लेवल था। फिर उससे आगे देखो दोस्तों इधर बढ़ते हैं हम, तो हमारे पास क्या है, ये वेब प्रीव्यू, मतलब ये हाइपरलिंक है। नीचे क्या कह रहा है, use hyperlink instead of page numbers, कि आप इन हाइपरलिंक्स का यूज करके उस पेज के ऊपर डायरेक्टली पहुंच सकते हो, न कि स्क्रॉल बार से आप स्क्रॉलिंग करते हुए जाओगे, आप डायरेक्टली पहुंच सकते हो। तो आप कहते हो नहीं मुझे हाइपरलिंक बनाना ही नहीं उसको, तो यहां से आप इसको अनसेलेक्ट किया और ओके कर दिया दोस्तों, यस। अब देखो दोस्तों अब यहाँ पे आप लेके आओगे माउस को, उसके बाद में आप कंट्रोल की को प्रेस करके माउस से क्लिक करते रहो। देखो दोस्तों आप वहां पे नहीं जा रहे, मतलब ये अब हाइपरलिंक हट चुका है, हाइपरलिंक की तरह वर्क नहीं कर रहा अभी ये दोस्तों। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसको यहाँ से टेबल कंटेंट्स में जाकर के इंसर्ट टेबल ऑफ कंटेंट्स पे क्लिक करके यहाँ से यूज हाइपरलिंक पे क्लिक करना होगा, जिससे दोस्तों ये क्या बन जाएगा, ये एक हाइपरलिंक तैयार हो जाएगा, जिसकी सहायता से हम डायरेक्ट उस पेज के ऊपर मूव कर सकते हैं। देखो दोस्तों फिर आप चाहते हो कि नहीं मुझे ये जो हमने टेबल के जो कंटेंट्स तैयार किए मुझे चाहिए नहीं, तो क्या करें, यहाँ से रिमूव टेबल कंटेंट्स। ये देखो दोस्तों टेबल के सभी कंटेंट्स क्या हो चुके, रिमूव हो चुके दोस्तों। तो अगर आपको हटाने हैं तो यहाँ से आप उनको रिमूव कर सकते हो। फिर हम वापस इसको क्या करते हैं, अंडू करते हैं और हमारे टेबल के कंटेंट्स आ चुके हैं वापस। देखिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है, एड टेक्स्ट आता है। एड टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करके देखो दोस्तों हमारे पास क्या level one, level two, level three, हमारे पास तीनों जो लेवल हमें वो शो कर रहा है यहाँ पे। तो चलिए दोस्तों एक बार हम क्या करते हैं, जैसे हम नीचे आते हैं थोड़ा सा और हम क्या करते हैं, जैसे यहाँ पे हम कोई और हेडिंग बनाते हैं, जैसे नेटवर्क टोपोलॉजी था, अब उसके अंदर यहाँ पे जैसे मैं लिख देता हूँ T O P O L O G Y, जैसे हमने एक हेडिंग और बना देते हैं, इसको सेलेक्ट किया और होम टैब में गए दोस्तों और होम टैब से हमने इसको भी हेडिंग क्या बना ली, जैसे हेडिंग हमने इसको टू दे दी और इसको बोल्ड, इटालिक और अंडरलाइन हमने कर दिया, साइज इसकी थोड़ी हमने इंक्रीज कर दी दोस्तों। तो ये हमारी एक हेडिंग बनके तैयार हो चुकी है, हेडिंग टू। अब देखो दोस्तों एक बार हम टेबल को अपडेट करके देखते हैं। हम रेफरेंस टैब में जाते हैं, टेबल को अपडेट करते हैं और ये देखो हमने अपडेट एंटायर टेबल को हमने अपडेट कर दिया। अब देखो दोस्तों ऊपर हमारी हेडिंग आ चुकी नेटवर्क टोपोलॉजी और उसके अंदर हेडिंग टू आई क्या, टोपोलॉजी। अब हम क्या चाहते हैं दोस्तों, अब हम देखो यहाँ पे जाते हैं जैसे ऐड टेक्स्ट पे, अभी क्या करा है level one, level two, level three. अभी जो हमने हेडिंग बनाई थी वो कौन सी थी, लेवल टू में थी। अब देखो दोस्तों जैसे हम यहाँ पे देखो लेवल टू आ रही है, देखो अब हम जाते हैं कहाँ पे, टोपोलॉजी में जाते हैं। और आप ये चाहते हो कि मेरे को इसको टोपोलॉजी को हेडिंग टू नहीं बनानी है, मेरे को इसको क्या बनानी है, हेडिंग वन ही बनानी है इसको। तो आप अब तो आपने बना दी टू इसको, तो आप यहाँ कहाँ जाओ, एड टेक्स्ट पे जाओ आप और क्या कर दो, लेवल वन पे क्लिक कर दो। ये दोस्तों आपकी लेवल वन में बन के तैयार हो चुकी है। अब आप क्या करो, देखो आप अभी भी आपको वहां पे क्या दिखाई देगी, लेवल टू में दिखाई दे रही है, लेकिन अब यहाँ अपडेट टेबल पे जाओ और क्या करो, अपडेट एंटायर टेबल, और हमने ओके कर दिया इसको। ये देखो दोस्तों बन गया लेवल वन। तो इन हेडिंग्स का जो लेवल अगर आपको चेंज करना है तो उसके लिए आप एड टेक्स्ट पे जाके यहां से आप जिस भी हेडिंग का चाहो आप लेवल उनका चेंज कर सकते हो दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अगर दोस्तों आपको कुछ Table of Contents को यूज करने के लिए, प्रैक्टिस करने के लिए अगर आपको इस डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ती है तो मैं इस डॉक्यूमेंट को दोस्तों कमेंट बॉक्स के अंदर इसका लिंक डाल देता हूं, जहां से आप इसको यूज कर सकते हो दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों आज का हमारा Table of Contents के बारे में इतना ही था। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में एक नया टॉपिक लेकर के। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।